हेलो एब्रीवन वेलकम बाक तो अनदर वीडियो पॉर्टो क्रिटीक और आज जो गाड़ी हमारे पास है वो है ये किया कारेंस का सेकिंड बेस्ट मॉडल सबसे जादा वैली फॉर मनी वेरिंट अपने लाइन अप में यही है अगर हम बात करें गाड़ी की कीज की तो कुछ इस तरह से इसकी कीज दिख देंगे आपको इसमें पुश बटन स्टार्ट नहीं मिलेगा आपको अब ये जो मॉडल है प्रेस्टीज मॉडल सेकिंड बेस्ट मॉडल इस मॉडल का पर्टिकुलर प्राइस 9.99 लाक एक्शो रूम तक जा रहा है काफी ज़ादा वैली फर मन सब问 है अब यहाँ पे आपको इसका और भॉलेंगे यहाँ पर नीचे आपको सिल्वा फिनिश है हालाःकि कीट उमोडेल में आपको और कि रो performs गा गाड़ीमें आगे आपको चार पार्किंग सेंसर से जो सारे आपको डिफरेंसे नोटिस होंगे मेजर वह आपको साइट प्रोफाइल में होंगे गाड़ी के चुंकि इस मॉडल में आपको यहाँ पे क्रोम डॉर हैंडल मिलेंगे तायर्स की बात करते हैं यह स्टील वील है विद वील कैप और इसका जो साइज है वो 205 65 816 का है अच्छी बात यह है कि टॉप मॉडल में जो आपको अलॉई मिलेगा उसका भी सेम साइज है गाडी के यहां पे आपको क्लाडिंग मिलेगी और यह गाडी में आगे से लेके पीछे तक जाती है तो गाडी से कापी अच्छी दिखिया क्वाटर ग्लास की गार्निश की बात करते हैं पर आपको बलाक मिलेगी टॉप मॉडल में आपको ख्रोम मिलता है बट ये भी ठीक लिख रहा है, chrome door handles इस model में नहीं है, पीछे से बात करते हैं, तो rear look इस model की वच ऐसी लिख्टी है, शार्ट में 19 आपको मिलेगा, roof rails आपको उपर मिलती है, इस model में भी, अब जो difference पीछे है वो यह है कि यहाँ पर आपको rear wiper नहीं मिलेगा, rear defogger नहीं है इस से दो भी दे सकती, ती gos cutting के लिए है, बट company नहीं तरह, यहाँ पर आपको इसका piano black toucher top model की तरह, which is nice, rear camera की placing आपको यहाँ पर मिलती है, इसकी quality की बात हम गाड़ी के अंदर जाके करेंगे, यहाँ पर आपको TGDI petrol engine की badging है, boot खोल के देखते हैं, आपको क्या differences मिलेंगे, क उसका spare wheel है, company ने वो गाड़ी में नीचे place किया है, और उसका भी size जो है, वो same है, बात करते हैं गाड़ी के side look की, तो इस second base model का आपको कुछ इस तरह से look मिलेगा, गाड़ी काफी अच्छी दिख रही है, in fact second base model यह है, यह लग भी नहीं रहा है, अब यहाँ पर आपको इस traction control, TPS, TPMS जैसे features मिलेंगे, चलते हैं गाड़ी के driver side की तरफ, तो यहाँ पर आपको chrome door handle नहीं है, body colored ही है, इसका door handle, अब इस गाड़ी में आपको push button start नहीं मिलेगा, तो आपको manually key लगानी पड़ेगी, side में बात करते हैं, यहाँ पर आपको इसका traction control मिलता है, headlight leveler है, यहा यहाँ पर काफी सही है, यहाँ पर आपको इसका coin holder मिलता है, आप अपने coin में अगयरा रख सकते हो, कुछ ऐसी दिखे कि आपको इस door की look, यहाँ पर आपको soft touch नहीं है, company है, लेकिन यहाँ पर आपको beige interior दिया है, सारे इसके power window के जो buttons है, वो backlit है, ORVM इसके foldable नहीं है, सि यहाँ पर आपको इसके satin में finish door handles मिलते है, satin की finish यहाँ पर इसको door trims पर है, seat adjustment की बात करते हैं, तो आप इसको अपने heat height के according adjust कर सकते हो, चलते हैं गाडी के अंदर, तो कुछ इस तरह दिखेगा आपको इसका completely digital instrument cluster, यह system चेक करता है, गाडी on होते ही, low fuel की warning दिखा रहा ह यहाँ पर आपको इसके twitter की placement मिलेगी, यहाँ पर शायद company ने इसमें speaker नहीं दिया है, तो आपको इसमें शायद aftermarket लगवाना पड़ेगा, और यहाँ पर आपको check सा design है, top model में यहाँ पर आपको piano black मिल जाता है, बट यह भी सही दिख रहा है, बात करते हैं से infotainment system की, यह वही sonnet वाली unit है, इसमें भी आपको apple car play, android auto, main basic features सब मिल देंगे आपको इसमें, उस regard में इस system में आपको कोई कमी नहीं है, हाला कि थोड़ा छोटा है, यहाँ पर आपको sunblind पे ticket holder है, ना glass, आपको ना mirror मिलेगा, ना light है, इधर की तरफ आपको mirror मिल जाएगा, बट light यहाँ सब्सक्राइब नहीं है, sun glass holder है, उपर, reading light के controls है, reading light जो है, हालोजन ही है, इतने price में आपको वही expect होनी चाहिए, LED तो नहीं देगी company है, और top model के अगर आप बात करें तो यहाँ पे आपको sunroof मिलती है, यहाँ पे आपको वह नहीं मिलेगी, यहाँ पे यह feature miss out कर जाएगी AC की बात करते हैं, यह automatic AC नहीं है, climatronic, यह आपको manually adjust करना पड़ेगा, बट इतने price point में यह भी ठीक दिख रहा है, काफी well laid out है, steering controls की बात करते हैं, इधर इसके सारे controls इस infotainment screen को control करने के लिए हैं, और इधर के controls के अगर हम बात करें तो इसमें आपको cruise control नहीं मिलेगा, तो यह सारे buttons आपके इस digital instrument cluster को control करने के लिए हैं, glove box काफी जदर deep है, back lid नहीं मिलेगा, top model में भी, तो यहाँ पे आपको इसके cup holder है, आपकी drinks together आप ठंडी कर सकते हो, यहाँ पे रखके, इसी events की placement काफी अच्छे से करिए कि यहाने, काफी well laid out लग रहा है interior, और यहाँ पे हम बात करते हैं, यहाँ पे dummy buttons हैं, यह वैसे top model में ventilation के लिए है, यह वाला button आपके parking sensor स्वाउन करने के लिए है, यह हिल decent control का button है, और यहाँ पे आपको दो USB type C के charging post मिलेंगे, यह normal आपका cigarette lighter है, नीचे आपको यहाँ पे कोई भी wireless charging का option नहीं है, आप नहीं से type C में लगा क से अपना phone और चार्ज कर सकते हो, करते हैं गारी के gearbox ही है, यह 6-speed का manual gearbox और अगर मैं बात करूँ इसके rear camera की तो है, rear camera की quality काफी अच्छी, adaptive guidelines आपको इसमें मिल जाती है, और यहाँ पे आपको automatic नहीं मिलेगा, आपको manually adjust करना पड़ेगा रात में, और अब चलते हैं गारी म कुछ ऐसा दिखता है, इसका rear side का door, prestige model का, यहाँ पे आपको soft touch नहीं है, power window के controls है, यह back lid है, इसके door handles है, जो silver में finish किये गए है, दो एक लिटर की bottles अराम से आजाएगी, कुछ ऐसी दिखती है आपको इहाँ पे इसका interior, यहाँ पे आपको leather touch है, पीश में यहाँ पे fabric है, ए इटी के मादले पे, किया कारणा को इस दिखता है, यहाँ पे आपकी दो आधा लीटर की bottles, हाफ लीटर की bottles तो आराम से आजाएगी, उपर आपको दिये गए है, यहाँ पे AC vents, यहाँ पे light, reading light के controls, एक AC vent वहाँ दिया है, यहाँ पे आपको handle है, यहाँ पे coat hook भी दिया गय है, और यहाँ पे आप अगर बात करते हो, यहाँ पे हैं इसके AC blower के controls, तो यहाँ पे आप अपने पीछे की AC को control कर सकते हो, काफी अच्छा काम करता है इसका AC, विदे नो टाइम गाड़ी ठंडी हो जाती है, यहाँ पे आपको पीछे मिलेंगे दो इसके charging sockets, यह यहाँ अपना phone अगरा है रख सकते हो, space की बात करते हैं, same top model की तरह काफी ज़्यदा space है, अगर आपने मेरा top model का review नहीं देखा है, आप मेरे channel पर जाके देख सकते हैं, और बात करें अगर हम इसके third row की, तो third row में आपको एक बार मैं भी जाकर दिखाऊंगा, हाला कि third row में भी आ यहां पर आपको बस एक button दबाना है, और यह automatically पीशे टमबल हो जाती है, काफी decent size space है, तो बच्चों के लिए काफी अच्छा है, यहां पर आपको charging, port है type C का, और same आपको वहां भी मिलेगा, last area की बात करते हैं, काफी अच्छा class area दिया है company नहीं यहां पर, तो गाइस यह थी मेरी Kia Karan's prestige model की video, अगर आपको यह video informative लगी है, then please make sure you subscribe to the channel, share this video with your friends, and please stay tuned with me, I'll see you guys in another vlog very soon, till then stay tuned, stay safe, and goodbye.